सास्त्रों में कहा गया है मनेव मनुष्यारणाम कारणाम बद्ध मुच्छो हमरे बीच में एक भक्ता आजाए है सहित कानपुर तरफ से आए आउधेशा नंद नाम है खड़े हो ये है ताली बजाते है इनके साथ महेश राम आया ये दो लोगों को गुर्दिच्छा दिलाने लाए थे गुरुमंतर दिला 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 बोले जो गुरुमंतर में सामान लगता हो अगली बार आपको दिला दूगा उसके इंतजाम से नहीं जाए हम गुरुमंतर उधार भी दे देते जो लगता है बात को देता है अब नगत करोगे तो उसके पास है नहीं अब दुबहरा मिलन सालो बात होगा तो जरूरी काम जो गुर्मंतर का है वो सुरूफ हो जाए और जो बेट वाला काम बात को होता रहे वोई हमसे पूँच रहे थे जब ध्यान में बैठता हूँ तो मन में बहुत बिचार आते है तो मैंने पूँचा जब ध्यान में नहीं बैठते हो मैंने सोचा जब ध्यान में नहीं बैठते हो तो बिचार आते की नहीं आते है तो भी आते है तो बिचार कब नहीं आते हैं जब गहरी नींद में सो जाते तब बिचार नहीं आते है गहरी नींद महातुरी अवस्था में जब तुम सुसुपती अवस्था में सो जाते हैं तब बिचार सांत हो जाते है और दूसरी कंडिशन है कि जब आत्मी मर जाता है तो मुर्दे में बिचार नहीं आते हैं और ध्यान में जब तुम बैठते हो तो और ज्यादा बिचार आते हैं ध्यान में नहीं हो अभी आँखें खुली हैं तो कम बिचार उठ रहे हैं तकिन आँखें बंद करके तुम देखो कितना ख़द रहा है थोड़ी देर बंद करा दू फिर देखना तुम कितना लंबा कार खाना खोल कर बैठो एक मिनिट में न जाने कितने विचार आपके अंदर आ जाएगे तुम्हारे अंदर ये भी मन में आ जाएगा गर का दरवजा खोला तो नहीं रह गया है खिडकी के ग्रिल बड़े बड़े है उसमें से बंदर तो नहीं खोज गया खिडकी खुला रहे गया बंदर की भी याद आएगी और ये याद क्यों आता है क्योंकि मन आपको उन चीजों की याद दिलाता है जहां तुम्हारा लगाओ है जहां तुम्हारी जरूरत है जहां तुम्हारी और शक्ता है ताकि तुम्हारा काम बिगडने न पाए इसलिए मन हमेशा निरंतर अलर्ट हो करके ने ने विचारों को याद दिलाता रहता है कि तुम्हारा काम विगडने न पाए उसके अंदर वो एक रील चलती रहती फिल्म चलती रहती है तो लोग चाहते हैं कि मन सुन्य हो जाए लकनों में एक मिशन में ध्यान करा जा रहा था तो मैं भी बैठा था उसमें तो उसमें एक आदमी सो गया कुरसी पर गर्दन जूल गई उसकी और इतना सो गया कि नाक बजने लगी गला बजने लगा तो मैंने कहा ठीक है ध्यान में कोई म्यूजिक नहीं था तो ये म्यूजिक बजा रहा अब इतनी नाक गला घुर रहा है कि मेरे मैं तो उसके ध्यान के बीच में चार पाँच बार आंके खोल कर देखा मेरे मन में था उठके इसको धका दू भाई नाक मत बजा भले तो आँक खोल कर बैठ जा लेकिन उठों तो भी डर था डिस्टर्ब हो जाएगा दूसरों को उठ भी नहीं सकता था तो उसकी पोडोस जो बेठा था मैं सोचता था ये पोडोसी भी बड़ा निकम्मा है कम से कम थोड़ा धकेलना चाहिए अब नाक गुड़गुड़ा रहा है बजा रहा है तो बोलना चाहिए कुछ कहना चाहिए पोडोसी इतना साइलेंट था कि छूँगा नहीं किसी को भले वो टेक्टरी स्टार्ट करें कोई बात नहीं सबको डिश्टर्व हुआ सबका ध्यान बिगड़ गया अब कोई बोलने के हिम्मत नहीं फिर पता नहीं क्या हुआ उसका गर्दन सीधा हो गया या लुड़क गया चाहता तो घुरगुरहट बंध हो गया तो हमने खा जय बजरंग पली आज के ध्यान में तो इसकी नाक का म्यूजिक सुनाई देता रहा बाकी कुछ हुआ है भगवान की याद करने ही नहीं दिया ध्यान ग्यान की जब चरम इस्थती को तुम प्राप्त करते हो उसके बाद गुरु गौरखनाथ नहीं कहा है हसबा खेलिबा धरिबा ध्यान हसते हुए खेलते हुए काम करते हुए भी तुमारा ध्यान लग जाता है जब तुम ग्यान को प्राप्त हो जाते हो ग्यान की अधूरे पन में ध्यान नहीं हो सकता है पहले ग्यान को प्राप्त करो मैं कौन हूँ मैं संसार में क्यों आया हूँ यहां यही सब राबा ढाबा करने आया हूँ उल्जन में जीने के लिए आया हूँ इतना दुखी होने के लिए जनम लिया हूँ इतनी भारी टेंशन ये सब क्या कर रहा हूँ थोड़ा अपने से प्रश्न भी पूछा करो और स्वेम से जो प्रश्न पूछने लग जाएगा उस विक्ति को स्वेम से ही उत्तराने लग जाएगे क्या जिन्दगी इसी का नाम है